नमस्कार दोस्तों सुरेन हिंदी कलास में आज हम पढ़ेंगे हिंदी साहित्य में मिलने वाले पूरुषकारों की का मैं पर्थम की मिला गया और हाल ही में नया पुरुषकार जो है पिछले दो तीन वर्ष के किसे मिले गए हैं जिन पुरुषकारों के परसंद आते हैं वह यहां पर दिए गए हैं कि पहला परसन है कि साहित्य अकादमी से संब्सक्राइब सुरेण हिंदी क लास में आपका सवागत है सं दोजार तेइस का साहित्य अकादमी पुरुषकार किसे मिला था। तो हमें ये ध्यान में पूना चाहिए कि 2023 का जो साहीतियकादमी पुरूशकार है यह किसे मिलाता है ने कि 2020 का साहीतियकादमी पुरूशकार ऐनामी को मिलाता तो रचना थीम की तोक्री में तोकली में दिगन दूसरा पुरुषकार जो है यदि हम बात करें ये 2020 में मिला था 2021 में साहित्य अकाद्मी पुरुषकार की यदि हम बात करें तो मिला था दया प्रकास सिनहां को 2021 में ये साहित्य अकाद्मी पुरुषकार मिला था और ये पुरुषकार उनको समराट असोक नाटक के लिए मिला था ये नाटक की रचना है, ये भी हमें ध्यान में रखना है, कि समराट अशोक नाटक के लिए जो है, ये पुरुषकार जो है, वो मिला हुआ है, ये क्या था, नाटक था, नाटक की रचना है, हमें ये भी ध्यान में रखना है, कि हिंदी साहित्य अकादमी पुरुषकार जो है, ये पहली बार 2021 में नाटक विधा के लिए मिला था, ये भी ध्यान में रखना है, बद्री नाराण को 2022 में साहित्य अकादमी पुरुषकार मिला था 2022 में साहित्य अकादमी पुरुषकार मिला था बद्री नाराण जी को और यह जो पुरुषकार है वो इनकी काव्य रचना तूमडी के सब्द के लिए मिला था कि इन्हें शाहित्ययकार्वे Πुरुषकार मिल workers अब बात परसना कि एए 2023 का शाहित्यकार्वे पूरुषकार सुझीब को मिलाए मुझे पैचानो मुझे पैचानो इनके उपन्यास का नाम है और इसी रचना के लिए इनको ये साहित्य अकादमी पुरुषकार जो है वो मिला था मुझे पैचानो साहित्य अकादमी पुरुषकार जो है वो इनको इस रचना के लिए 2023 में जो है वो मिला था संजीब को जो है ये पुरुषकार मिला था 2024 का अभी घोषना जो है वो हुई नहीं है 2024 की घोषना अभी नहीं हुई है 23 तक यह पुरुषकार जो है वो मिले वे हैं साहित्यकार्वे पुरुषकार सर्वर प्रथम 1955 में माखन लाल चतृरुवेदी जी को मिला था और उनकी रचना हिम्त रंगिनी के लिए ये पुरुषकार उनको मिलादा हिम्त रंगिनी के लिए ये पुरुषकार उनको मिलादा 1955 में माखलाल चतुरवेदी जी को पर्थम साहित्यकाद में पुरुषकार मिलादा हिम्त रंगिनी रचना के लिए 2020 का एनामिका को टोगरी में दिगंत कावे के लिए मिला था और देया प्रकास चिनहा को 2021 में समराट असोक नाटक के लिए मिला था और ये इसलिए भी महत्तोपुर्ण है कि नाटक विधा में पहला साहित्यकाद्मी पुरुषकार 2021 में नहीं मिला है बद्री नाराण जी को 2022 में तूमडी के सब्द कविता संद्रा के लिए मिला है और मुझे पहचानों एक उपन्यास की रजना है जो 2023 में संद्जीब को जो है वो ये पुरुषकार जो है वो मिला हुआ है हम अगले परसंगी बात करें दूसरा परसंगी हम देखें इसमें ये भी साहित्यक आदमी से संबंदित है ये भी साहित्यक आदमी से संबंदित पुरुषकार है का परसन है साहित्यक आदमी युवा पुरुषकार की 30x in 2010 में किसे मिला यहीत्यक आदमी में पुरुषकार है उसकी घुसना हो पुरिय पांडे जी को इस मर्तियों में गिरी पर्थवी रचना के लिए ये पुरुषकार जो है इस मर्तियों में गिरी पर्थवी रचना के लिए ये पुरुषकार जो है इनको मिला हुआ है गोरराव पांडे जी को साहीत अकार्मी पुरुष्कार जो है वो इनको मिला हुआ है यदि हम अगले परशन की बात करें तीसरा पर्सन है व्यास सम्मान से समन्दे व्यास जो सम्मान है इसकी एदि हम बात करें व्यास पूत्रोसकार व्यास सम्मान दोहजार तेईस किसे मिला था यानि 2023 का व्यास पुरुषकार जो है वो कौन से साहित्यकार को मिला हुआ है यानि 2023 का साहित्य व्यास सम्मान जो है वो पुस्पा भारती जी को मिला हुआ है और ये तो पुरुषकार इनको मिला है यादें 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 रचना के लिए यादें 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 या मरना आत्मक रचना है इस रचना के लिए इनको साहित्य अकार्मी पुरुषकार जो है वो मिला हुआ है व्यास सम्मान जो है वो इनको मिला हुआ है व्यास सम्मान जो है वो इनको मिला हुआ है कि दो 123 का व्यास सम्मान की बाद चल रही है है 221 में सरथ पघारे जी को व्यास सम्मान गोछ मि कि और ये रचना जो है कोटन्यास था असकर बजाहत जी को 2021 में मिला था इनको 2020 में मिला था असकर बजाहत की जी को महाबली रचना के लिए मिला था महाबली जो एक नाटक रचना है अब देखे ये हमें एक महत्वपृर्ण तथ्य है साहित्य पूरुशकारों से सम्मंदित कि साहित्य अकाद्मी पुरुषकार 2021 में नाटक के लिए पहली बार मिला था पहली बार 2021 में साहित्य अकाद्मी पुरुषकार दया प्रकास जिनहा को जो है असोक समराट असोक नाटक के लिए मिला था व्यास सम्मान भी 2021 में पहली बार नाटक रचना के लिए मिला था अस्गर वजाहत जी को महावली नाटक के लिए माहा बली नाटक के लिए तो ये 2021 वर्स जो है ये नाटक को समर्पित हो गया एक तरह से व्यास सम्मान भी नाटक रचना के लिए मिला और साहित्यकार में भी जो है वो नाटक रचना के लिए मिला हुआ है 2022 में ये पुरुष्कार जो है वो ज्यान चतुर्वेदी जी को मिला पागल खाना रचना के लिए और ये एक वेंग उपन्यास है वेंग उपन्यास है पागल खाना वेंग उपन्यास है 2022 में इनको व्यास सम्मान जो है वो मिला है और 2024 का पुष्पा भारती जी को ये पुरुष्कार जो है वो मिला हुआ है यादे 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 रचना के लिए पुष्पा भारती जी डॉक्टर ध्रमबिर भारती जी की प कि 2024 का कुष्पा भारती जी को यह व्यास सम्मान जो है वो मिला है कि अगले परसन की हम बात करें कि अगला जो परसन है वह भारत भारती पुरुषकार से है अब देखें यह आप कोगे यह पुरुषकार भी आता है या बिलकुल किस तरह से पुरुषकार भले ने आए लेकिन ने यह यदि कोई पुरुषकार इसमें मिलता है तो उसकी रचनाओं का परसन या उस शाहित्यकार की रचना का परसन जो है वो आता है उत्तरपरदेस, हिंदी, संस्थानदबा दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरुषकार है और यहे पूरुसकार 1981 में शुरू हुआ था और शर्व पर्थम महादेवि वर्मा जी को मिला था 1881 में ये शुरू हुआ और 1981 में यह है पुरुषकार महादेवी वर्मा जी को पहला भारत भारती पुरुषकार मिला और दूसरा भारत भारती पुरुषकार 1982 में ये जैनेंद्र कुमार जी को मिला और उसके बाद में यदि हम परसंद देखें कि भारत भारती पुरुषकार 2019 का भारत भारती पुरुषकार डोक्टर सूर्येबाला को मिला हुआ है और उसा किरन खान ये भी एक अच्छी साहित्यकार है इनको 2018 का भारत भारती पुरुषकार मिला था उत्तर परदेश हिंदी संस्थान दवारा दिया जाने वाला एक बड़ा पुरुषकार पांचलाक रुपए की रासी इस पुरुषकार के अंदर हाल ही में मिलती है अगला परसन यदि हम देखें अगला परसन देखें फिर देखें अगला परसन देखें की सरस्वती सम्मान चीए राम दरस्मी सर्थ अब ये जो नाम है ये सरण गलत लिखा गये यहांपर ये नाम है राम दरस मिश्र को सरस्वती सम्वान कब मिला था? ये एक बहुती महत्वप्रोन पुरुषकार है रामदरस मिश्र को सरस्वती सम्मान कब मिला था क्योंकि सरस्वती सम्मान भारत के अंदर जो साहित्य के छेत्र में पुरुषकार मिलते हैं उनमें सबसे ज्यादा रासी जो है वो सरस्वती सम्मान में मिलती है उसके बाद में ग्यानपीट पुरुषकार में मिलती है, हाला कि ग्यानपीट पुरुषकार का महत्वेद जादा है इससे, क्योंकि ग्यानपीट पुरुषकार को भारत का साहिते के छेतर में मिलने वाला नोबल पुरुषकार कहलता है, और यदि हम सरस्वती सम्मान की बात करें, तो सरस्व पर्थम सरस्वती सम्मान हरीवन्स राय वचन को मिला था यह पुरुषकार हिंदी में केवल तीन ही सहित्यकारों को मिला हुआ है यदि हम दूसरे साहित्य की बात करें तो वो गोविंद मिश्र जी को मिला था गोविंद मिश्र जी को ये साहित्य सरस्वती सम्मान जो है वो मिला हुआ है गोविंद मिश्र को यदि हम तीसरे साहित्य कार की बात करें तो वो है राम दरस मिश्र रामदर समिस्र जी को ये पुरुषकार जो है वो मिला हुआ है यह जो पुरुषकार है इनको ये 2021 में मिला था मैं तो यहां हूँ मैं तो यहां हूँ रचना के लिए ये इनकी कविताओं की किताब है रामदर्श मिश्र जी को और 2021 में इनको ये सरस्वती सम्वान जो है वो मिला था कविता संग्र है ये 21 में 2021 का सरस्वती सम्वान यानि 1991 में जब यह पुरुषकार शूरू हुआ तब पहला लेखक हिंदी लेखक था हरीवन सराय बचन उसको ये मिला था उनकी जो आतों कथा के च्यार खंड है उस रचना के लिए इनको मिला हुआ है और बीच में वर्स 2014 में यह पुरुषकार गोविंद मिश्र जी को मिला हुआ है और 2021 में यह पुरुषकार रामदर्स मिश्र जी को सरस्वती सम्मान 2021 मिला हुआ है केवल अब तक तीन ही साहित्यकारों को हिंदी में सरस्वती सम्मान जो है वो मिला हुआ है अगले परसंद के हम बात करें यह महत्वपुर्ण है रामदर समिस्टल जो है यह महत्वपुर्ण है यह देगे अगला परसंद है पर्थम सोवियत लेंड नहरुपुरुशकार सोवियत लेंड यानि भूमी नहरुपुरुशकार किसे मिला था यानि पर्थम अच्छा पर्थम पुरुशकार किसे मिला था यह है पुरुशकार 1905 इस्वी में शुरू हुआ था सोवियत लेंड नहरुपुरुशकार सोवियत संग और भारत के बीच सद भावना इस्थापित करने के उदेश्चे से इस पुरुशकार की स्थापना की गई यह भारत के किसी कलाकार या साहित्यकार को जो है वो मिलता है और यह है पर्थम पुरुशकार किसे मिला था यह सन 1965 इस्वी में मिला था तो यह मिला था सुमित्र अनंदन पंद को सुमित्र अनंदन पंद को 1965 में जो है वो पर्थम सोवियत लेंड नहरु पुरुशकार जो है वो मिला था यह हमें ज्यान में रखना है पर्थम सोवियत लेंड नहरु पुरुशकार की से मिला था सोवियत संग और भारत के बीच मधुर संबंद की स्थापित करने के उदे से से कलाकार वैसाहित्यकारों को यह पुरुषकार जो है वो परतिवर्स मिलता है 1965 में सर्व पर्थम यह पुरुषकार जो है वो सुमित्रा अंदल पंत को मिला था अगले परसंद की हम बात करें तो अगला प्रसन है देखिए अगला प्रसन है कि हिंदी में हिंदी में पर्थम ज्यान पीट पुरुषकार हिंदी में पर्थम ज्यान पीट पुरुषकार पुरुषकार की से मिला था पर्थम ज्यान पीट पुरुषकार अब देखिए पर्थम ज्यान पीट पुरुषकार पर्थम ज्यानपिट पूर्षकार 1968 में फिर 1902 में फिर 1902 में फिर 1902 में फिर 1909 में फिर 2005 में फिर 2009 में फिर 2014 में और फिर 2017 में यह कुरुषकार मिला था 2017 में यह कुरुषकार क्रिशना सोब्ती को मिला था 2014 में कैदार नाथ मिश्र को मिला था 2009 में स्री लाल शुकल और अमरकांत को मिला था 2005 में कुम्र नायान को मिला था 2009 में निर्मल वर्मा जी को यह कुरुषकार जो है 1902 में नरेश महता जी को यह कुरुषकार जो है वो मिला था है में नरेश मेह Wonder ए निनीसोर प्याष्षी में महादेवी वर्मा को मिलाऊ है File कि देवी कि वर्माजी को मिलाऊ है उनिसो छिंट्र में अग्यैजी को मिलाऊ था कि स्ञसे नीशों बैक्तर में दिनकर जी को मिलाऊ है और्क अडशाड में सुमत्र-, अन płंधन पंत जी को सुमित्रान्दन पंत इसका उत्तर हो गया सुमित्रान्दन पंत यानि 68 में मिला फिर बहतर में मिला और अग्ये को देखो सुमित्रान्दन पंत जी को यह जो पुरुषकार है यह चिदंब्रा रचना के लिए मिला था चिदंब्रा रचना के लिए मिला था दिनकर जी को उरवशी रचना के लिए मिला था अग्ये को कितनी नाओं में कितनी बार रचना के लिए मिला था कितनी नाओं में कितनी बार महदली वर्माजी को यामा रचना के लिए मिला था उसके बाद में यह संपूरण साहित्यलेखन के लिए यह पुरुषगार भूष्गार मिलने लगा है परतिवर्स यह पुरुषकार मिलता है लेकिन परतिवर्स हिंदी के लेखक का नंबर नहीं आता है इसमें अगला परसन हम बात करें अगले परसन की हाट नंबर का परसन है पर्षनों की संख्या कम है लेकिन पर्षन हम जो है पूरी जानकारी के साथ यानि अनेक पर्षन किसमें बन रहे हैं पर्षन सहीते अकाद में पुरुषकार किसे मिला था ये चर्चा हम कर चुके हैं माखनलाल चतुरवेदी जी को उन्ली सो पत्पाम में इंतरंगनी रचना के लिए मिला था इंतरंगनी टरंगनी रचना के लिए यह कुरुषकार जो है वो इनको मिला था है अब देखिए यह परसंद भी बहुती मैतोप्रण है मैं बदा चुका हूं इसमें कि नाटक विधा में नाटक विधा में पर्थम साहित्य कादमे पुरुषकार कब मिला तो वो 2021 में मिला है दया परकास दया परकास सिनहाजी को और नाटक जो प्रजना थी उसका नाम था सम्राट असोग सम्राट असोग सम्राट असोग नाटक के लिए सर्वपर्थम 21 में साहित्य कादमे पुरुषकार नाटक मिधा मिला और सर्वपर्थम व्यास सम्मान नाटक रचना के लिए ये भी 2021 को मिला है व्यास सम्मान भी 2021 में ही ये मिला है अस्गर वजाहत जी को उनकी नाटक रचना थी महावली अब देखे पर्थम व्यास सम्मान पर्थम व्यास सम्मान कब मिला ये देखे पर्थम व्यास सम्मान किसे मिला तो वो राम विलास सर्माजी को मिला था राम विलास सर्माजी को सन 1901 में मिला शीव परशाद जिंग को 1902 में मिला और गिर्जा माथूर जी को 1903 में मिला था और 1904 में ये मिला था इस तरह से ये हमारे पुरुषकारों से सम्मंदित कुछ परसं थे जो की साहित्य में पर्थम और अंतिम के बारे में नहीं पड़ा बलकी अंतिम तीम च्यार किसको मिलाएं ये भी हमने पड़ा है तो हम ये पुरुषकारों से सम्मंदित परसंद जो रहे और लगभग आते ही रहते हैं हाल ही में जो भी पुरुषकार मिलते हैं उनके परसंद ज्यादा रचनाओं में जो है वो आते हैं साहित्यकार में पुरुषकार व्यास सम्मान महत्वपुर्ण है 2024 के पुरुषकार